नमस्कार, मैं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N one live. नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। हिमाचल में मस्जिद विवाद के बीच रेहड़ी पटरी वालों की समस्या के समाधान के लिए तीन अक्टूबर को विधानसभा अध्यक्ष द्वारा गठित समिति की बुलाई गई है अहम बैठक। इसमें रेहड़ी पटरी नीति पर होगी चर्चा। हिमाचल विधानसभा के मानसून सत्र में प्रवासियों के पंजीकरण का उठा था मुद्दा। हिमाचल में एक अक्टूबर से आएंगे पानी के बिल और घरेलू उपभोक्ताओं के लिए भी तीन सौ यूनिट के बाद एक रुपए प्रति यूनिट बिजली की बंद हो जाएगी सब्सिडी। राज्य में औद्योगिक घरानों को भी एक रुपए प्रति यूनिट नहीं मिलेगा विद्युत उत्पादन। घरेलू उपभोक्ताओं को भी तीन सौ यूनिट तक ही सब्सिडी की मिलेगी राहत। इसी के साथ एक अक्टूबर से नई दरों के साथ बिजली के बिल किए जाएंगे जारी। हिमाचल में अक्टूबर लेकर आ रहा है कई राहत। कर्मचारियों को पहली तारीख को मिलेगा वेतन। वहीं नौ अक्टूबर को पेंशनरों को पेंशन और पचहत्तर साल से अधिक उम्र के पेंशनरों को बचे एरियर का पचास फीसदी बकाया भी डलेगा खातों में। उधर सरकार ने दिवाली पर कर्मचारियों पेंशनरों को महंगाई भत्ता देने पर भी शुरू कर दिया है मंथन। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में तैनात प्रधानाचार्यों के लिए है खुशखबरी। प्रदेश की सुक्खू सरकार ने सरकारी स्कूलों में प्लेसमेंट आधार पर नियुक्त प्रधानाचार्यों को नियमित करने का कर लिया फैसला। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की अध्यक्षता में हुई बैठक में इसको लेकर हुई थी चर्चा। वहीं अब इसको लेकर निदेशालय में सूचियां तैयार करनी कर दी गई है शुरू। हिमाचल प्रदेश सरकार ने औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए उठाए हैं कई सुधारवादी कदम। प्रत्येक सुधार के लिए सरकार को केंद्र से सौ करोड़ रुपए की मिलेगी वित्तीय सहायता। इन सुधारों में औद्योगिक क्षेत्रों में श्रमिकों के लिए हॉस्टल बनाना, व्यावसायिक भवनों का विस्तार करना और उद्योगों में जमीन का अधिकतम उपयोग करना है शामिल। ये कदम राज्य सरकार के लिए साबित होंगे संजीवनी। जिला मुख्यालय कुल्लू में देवभूमि जागरण मंच की ओर से किए गए प्रदर्शन को लेकर पुलिस ने बी एन एस की विभिन्न धाराओं के तहत दर्ज किया है केस। पुलिस ने देवभूमि के सदस्यों व कार्यकर्ताओं पर बी एन एस एस की धारा एक सौ तिरसठ का उल्लंघन और भड़काऊ भाषण देने पर दर्ज किया है केस। पुलिस का है कहना कि प्रदर्शन करने के लिए प्रशासन से नहीं ली गई थी कोई अनुमति। किन्नौर जिले में निगुलसरी में भूस्खलन वाले क्षेत्रों में भवानगर की ओर बुरी तरह धंस गई सत्तर मीटर सड़क। इससे नेशनल हाईवे पांच पर वाहनों की फिर से ठप हो गई आवाजाही। जानकारी के अनुसार क्षेत्र में पूरी तरह धंस गई करीब तीन मीटर चौड़ी सड़क। किन्नौर व अन्य भागों में कट गया इसका संपर्क। राजधानी के संजौली स्थित मस्जिद में हुए कथित अवैध निर्माण की पूरी हो गई है पैमाइश। नगर निगम की वास्तुकार शाखा की टीम ने संजौली मस्जिद का दौरा कर की है इसकी पैमाइश। अब इसकी विस्तृत रिपोर्ट की जा रही है तैयार। प्रदेश भर में बाजारों में बिकने वाली खुली और पैकेट बंद दालों समेत अनाज में पॉलिश, हैवी मेटल्स, मॉइस्चराइजर, कीटनाशक अवशेषों की होगी जांच। हिमाचल प्रदेश में खाद्य सुरक्षा विभाग की ओर से दुकानों, गोदामों, उद्योगों से भरे जाएंगे सैंपल। भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण ने जारी किए हैं यह आदेश। आदेशों में किया गया स्पष्ट कि दालों अनाज के सैंपलों की बाहरी राज्यों की लैब में करवाई जाएगी जांच।
हिमाचल में लोगों को दिन में गर्मी और रात में ठंड का हो रहा एहसास। प्रदेश के अधिकतर शहरों का तापमान सामान्य से हो गया अधिक। वहीं नदी किनारे ऊंचाई वाले इलाकों का भी गिरने लगा न्यूनतम तापमान। प्रदेश के सबसे ठंडे शहरों में गिने जाने वाले केलांग का सामान्य से आठ डिग्री उछाल के साथ चौबीस दशमलव आठ डिग्री पर पहुंच गया पारा। प्रदेश के अन्य शहरों में तापमान में भी हुई है बढ़ोतरी। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसे तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N one live.